हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएँगे क्योंकि सावन का महीना चल रहा है फ्रेंड तो अगर आप व्रत रख रहे हो, चाहे एक टाइम खाना खा रहे हो तो हम ऐसी सब्ज़ी बना के आपको दिखाएँगे जो आप बिना लहसुन, बिना प्याज और बिना टमाटर का ये सब्ज़ी बना सकते हो और लगेगा ही नहीं कि आपने बिना लहसुन, प्याज और बिना टमाटर की ये सब्ज़ी बनाया है। तो चलिए हम सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। और ये सब्ज़ी बनाने के लिए फ्रेंड आपको क्या की ज़रूरत है, लगेगा ही नहीं, इतनी लाजवाब टेस्ट लगे। अगर आप एक कासना कर रहे हैं तो एक टाइम ये सब्ज़ी ज़रूर खा खा सकते हैं, क्योंकि ये पावन पर्व चल रहा है सावन का महीना तो इस पर्व में लहसुन प्याज ऐसे भी नहीं खाना चाहिए फ्रेंड। और हो सके तो टमाटर भी बहुत ज़्यादा महँगा है तो बिना टमाटर के आप टेस्टी सब्ज़ी कैसे बना सकते हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। वीडियो को मिस ना करें, वीडियो शुरू से पूरा तक दे देखें। तो देखिए मैंने आधा लौकी लिया है, आधा लौकी मतलब आधा दूधी लिया है मैंने। लौकी जो होता है वो क्या है ना, एकदम एकदम बहुत मतलब खिंचा होना चाहिए, लौकी ज़्यादा बूढ़ा नहीं होना चाहिए। और इस तरह से हम लौकी को छील लेंगे। और एक मैंने आलू लिया है तो आलू और लौकी को अच्छे से हम छिलका निकाल लेंगे। और इसकी इतना अच्छा सब्ज़ी बनता है ना फ्रेंड कि आपको लगेगा ही नहीं कि आपने बिना लहसुन प्याज और बिना टमाटर का सब्ज़ी बनाया है। तो वीडियो शुरू से अंत तक देखें तभी आपको पता चलेगा। तो मैंने दोनों को छील लिया है और अच्छे से पानी में वॉश कर लें, धो लें। और ये जो है ये कद्दूकस का है, तो जो मोटा, ये जो महीन वाला कद्दूकस है इससे नहीं करना है, मोटा वाला से करना है। तो आपके जो कद्दू का और आलू का जो हम कद्दूकस करेंगे तो उसके अच्छे से एक गुच्छा गुच्छा सा निकलेगा। तो इस तरह से हम दोनों को कद्दूकस कर लेंगे। और कद्दूकस करने के बाद ये देखिए एकदम आपको इस तरह से आपको चाहिए। तो जो हमारी सब्जी है बन के एकदम बहुत अच्छी रेडी होगी। और इस तरह से हम दोनों को कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने के बाद फ्रेंड क्या होता है ना, जो ये अभी सावन का महीना चल रहा है तो अगर आप एक महीना लहसुन प्याज नहीं खाएं तो बहुत अच्छा होता है। और उससे क्या होता है ना, महादेव भी बहुत खुश होते हैं। कोई कोई एक महीना का व्रत रखते हैं तो उनको वो सोचते हैं हम क्या बना के खाएं। तो ये देखिए मैंने कद्दू और आलू को अच्छे से मतलब कद्दूकस कर लिया है। और इसमें हम क्या क्या मसाला डालेंगे तो मिक्स ना करें। तो इसमें मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हमने इसमें जीरा पाउडर लिया है और थोड़ा सा इसमें हमने काली मिर्च पाउडर लिया है, थोड़ा सा इसमें हमने सांभर मसाला यूज किया है हमने। और इसमें हमने एक दो चम्मच बेसन ऐड करेंगे।
क्योंकि अगर आप एक आसना करते हो, एक टाइम भोजन खाते हो तो ये आप इस तरह से सब्ज़ी बना के खाएँ। तो इसमें हमने आधी चम्मच से कम नमक डाला है, नमक अनुसार डालें और सारे को अच्छे से एक हम डो बना लेंगे। और हल्के हल्के हाथ से आपको सारे मसाले को, बेसन को मिक्स करना है। जो ये हमारा, ये हम जो सब्ज़ी बना रहे हैं, एक डो तैयार कर रहे हैं, वो तो हमारा डो अंदर तक बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने। और फ्रेंड, एक बार अगर ये आप सब्ज़ी बना के खाओगे ना तो लहसुन, प्याज, टमाटर सब भूल जाओगे। आप सोचो, बिना टमाटर के भी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। तो मैंने इसमें थोड़ा सा सूखी पाउडर का मिर्च डाला है, हल्का सा फ्लेवर के लिए। तो आप अब इसको हम एक बॉल बना लेंगे। आपको जो भी छोटा बड़ा बॉल बनाना है वो आप बना लें। तो इस तरह से हम एक बॉल बना लेंगे। थोड़ा बॉल हम बड़ा रखेंगे कि है ना, ये जो हम बना रहे हैं इसका एक अलग ही फ्लेवर होती है सब्ज़ी की। और आप इसको चावल के साथ, पराठे के साथ, चाहे आप इसको पूड़ी के साथ सर्व कर सकते हैं। और आप सोचिए, बिना लहसुन प्याज और बिना टमाटर की सब्ज़ी भी टेस्टी बन सकती है फ्रेंड। ये किस, बहुत लोगों को कम पता होगा। बहुत लोग सोचते हैं कि आज टमाटर के बिना हम ये कोफ्ता कैसे बनाएँ। अरे फ्रेंड, बना के तो देखो, आप एक बार बना बना के खाओगे ना तो टमाटर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना लहसुन प्याज की ज़रूरत पड़ेगी। और बहुत टेस्टी खाना बनता है फ्रेंड, क्योंकि अभी टमाटर भी बहुत महँगे मिल रहे हैं। तो इस तरह से अगर आपको सोच रहे हो कि आज हम क्या बनाएँ तो बिना टमाटर के भी बहुत टेस्टी सब्ज़ी बना सकते हो। तो चलिए हम अब एक बाउल ले लेंगे। बाउल में हमने चार चम्मच दही डालेंगे। दही एकदम ताज़ी होना चाहिए। तो फ्रेंड क्या है ना, हमारी दही को हम छान लेंगे अच्छे से, छान लें चलने के हिसाब से, और उसमें मिलाई नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से दही को हम छान लेंगे और हमारे दही जो है अच्छे से हमने छान लिया। अब इसको एक अच्छा सा हम दही को एक डोश मतलब एक डो बना लेंगे, दही को अच्छे से फेंट लेंगे कि हमारी जो दही है वो फटे नहीं, और यही हमारे ग्रेवी या मसाले में काम आएगा। तो हम दही को अच्छे से फेंट लेते हैं, एक अच्छा सा क्रीमी दही बना लेते हैं हम। और उसके बाद इसमें हम सारे मसाले ऐड करेंगे। और इससे क्या है ना फ्रेंड, जो आप सब्ज़ी बना रहे हो ना, दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, दही मिट्टी होनी चाहिए। तो सब्ज़ी क्या है ना, अगर खट्टा दही लोगे तो सब्ज़ी अच्छी नहीं बनेगी। तो इस तरह से हमने दही में थोड़ा सा धनिया पाउडर लिया है, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा थोड़ा सा मैंने काली मिर्च पाउडर लिया है, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा मैंने गरम मसाला लिया है। अब सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर ले, तब दही और मसाले सारे मिक्स हो जाना चाहिए, क्योंकि जब हम सब्ज़ी बनाएँगे तो हमारे जो मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाए दही के अंदर। इस तरह से सारे मिक्स कर लें आप।
और इस तरह से देखिए हमारे जो दही है मसाला, एक अच्छा सा मसाला हमारा एक ग्रेवी तैयार हो चुका है। तो हम इसी को बस हम बनाएँगे और टेस्टी सा सब्ज़ी। तो फ्रेंड, इसको हम हम साइड में रखेंगे। तो चलिए जो हम मैंने बोल बनाया है उसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने तेल को पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था और तेल हमारे गर्म हो चुका है। तो एक एक करके बॉल डाल लेंगे और डाल, बॉल डालने के बाद क्या होता है ना, गैस का जो आँच है वो एकदम बीच वाला रखें, नहीं तो ये बॉल जो है अंदर तक पकेगा नहीं, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो ये आपको बॉल को एकदम धीमे आँच पे पकाना है, वो भी कम आँच पे। जब तक से ये अगर बॉल आपकी सही नहीं बनेगी तो ये क्या है ना, ये सब्ज़ी अच्छी नहीं लगेगी खाने में, फिर कच्चा कच्चा लगेगा। तो इस तरह से आपको बॉल को अच्छे से दम पकाना है, अंदर तक क्रिस्पी करना है। तो फ्रेंड, इस तरह से हम इसको फ्राई कर लेंगे और फ्राई करने के बाद अच्छा सा एक हम इसको कम आँच पे आप अच्छे से फ्राई करें और इसको टच ना करें तो ये क्या होता है ना, टूट जाता है। तो अब इसको हम धीमे आँच पे मैंने इसको कुक कर रही हूँ। तो इसको क्या है ना, हल्के हल्के हाथ से इसको आप इसे पलट लें तो क्या होता है, ये अंदर तक एकदम क्रिस्पी हो जाएगी। अब इसको हम उलट लेंगे क्योंकि हमारे दूसरे तरफ़ से ये अच्छे से कुक हो चुके हैं तो अच्छे से इसको उलट लें। और क्या होता है ना फ्रेंड, अगर आपके ये वाले जो ये अपने बोल बनाए, अगर ये आपके अच्छे नहीं बनेंगे ना तो सब्ज़ी भी आपके अच्छे नहीं लगेंगे खाने में। तो हमारे सारे बोल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, अंदर तक एकदम क्रिस्पी हो चुके हैं और ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। सोचिए मैंने इसमें क्या डाला है, कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ़ सूखे मसाले और दो चीज़ डाला है, आलू और लौकी। और आप इतने अच्छे टेस्टी घर में सब्ज़ी बना सकते हो। आप ये मत सोचो फ्रेंड कि हमारे पास ये नहीं है तो सब्ज़ी हम कैसे बनाएँ, आज हमको ये वाली सब्ज़ी खाना तो कैसे बनाएँ। बहुत आसान है, बस आपके पास टमाटर ना हो, हरी मिर्च ना हो तो आप बहुत। तो देखिए मैंने दो तेज़पत्ता लिया है, गरम मसाला है, काली काली मिर्च है, एक दालचीनी है और हमने सब खड़े मसाला डाला है, थोड़ा सा मैंने जीरा डाला है और सबको अच्छे से हम भूज लेंगे। जो मैंने ग्रेवी बनाया है वो ग्रेवी हम इसमें डाल देंगे और डालने के बाद अच्छे से हम ग्रेवी को पकाएँगे जब तक से ये तेल नहीं छोड़ देता है। तो इसको भूनते रहें, आप भूनते रहें जब तक से ये मसाले छोड़ देंगे और मसाले जब पक जाएगा तो ये अपने आप ही तेल छोड़ देता है। तो ये देखिए मसाले ने तेल छोड़ दिया है तो अब इसमें हम इसको पाँच मिनट और पकाएँगे। उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। अगर आपको ग्रेवी पतला चाहिए तो इसमें पानी डालें एक गिलास। और पानी डालने के बाद फिर हम जो मैंने बोल बनाया है, इसमें मैंने आधी चम्मच नमक डाला है। नमक कम डालें, नहीं तो क्या होता है, नमक ज़्यादा हो जाता है तो सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती है। तो नमक अनुसार डालें आप। और इस तरह से हमने नमक को मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद जब पानी उबल जाएगा तो हम सारे बॉल डाल देंगे इसमें। और 20 मिनट के लिए सब्ज़ी को हम पकाएँगे। फिर हमारी ये सब्ज़ी बन के एकदम तैयार हो जाएगी। और ये देखिए, आपको लगेगा ही नहीं कि बिना लहसुन, प्याज और बिना टमाटर के आपने ये सब्ज़ी बनाया है। कोई भी खाएगा तो नहीं बोलेगा कि आपने इसमें लहसुन, प्याज और टमाटर नहीं डाला है। तो फ्रेंड, कम चीज़ में आप बहुत टेस्टी सब्ज़ी बना सकते हो। तो आपको अगर रेसिपी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और बेल आइकन ज़रूर दबाइए कि आपको हर नई नई रेसिपी का वेकेशन मिल सके। और जितना हो सके हो सके हमारे वीडियो शेयर भी करें। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो देखिए फ्रेंड, हमारे पानी अच्छे से उबल चुके हैं। अब एक एक करके हम बोल इसमें ऐड कर देंगे। और बोल ऐड करने से पहले हम इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च सूखी पाउडर डालेंगे। इससे क्या होता है ना, फ्लेवर बहुत अच्छी आती है। थोड़ी सी मैंने कस्तूरी मेथी डाला है। अगर आपके पास कस्तूरी मेथी ना हो तो ना डालें। अगर हो तो धनिया पत्ता भी आप डाल सकते हो इसमें सब्ज़ी में। तो हमने धनिया पत्ता यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ़ कस्तूरी मेथी डाला है। अब सारे बॉल को हम इसमें ऐड कर देंगे एक एक करके। और बॉल को डालने के बाद दस मिनट हम इसको और पकाएँगे जब तक से बॉल के अंदर अच्छे से रस नहीं चला जाए। और हमारे जो बॉल है, जब हम सब्ज़ी खाएँ तो एकदम मुँह में घुल जाए। इस तरह से आप ये सब्ज़ी अब देखिए, अगर आप किसी को सर्व करोगे ना तो आपको बोलेगा नहीं कि बिना लहसुन, प्याज और बिना टमाटर के आपने ये सब्ज़ी बनाया है। तो फ्रेंड, इसको चावल के साथ, पराठे के साथ सर्व करें और एक बार ज़रूर बना के खाएँ, आप सारे सब्ज़ी भूल जाओगे, इतनी लाजवाब टेस्टी लगती है। तो हमारी सब्ज़ी बन के एकदम रेडी हो चुकी है और ये देखिए, जो हमारे बोल है एकदम अंदर तक इसमें रस चले गए हैं। अब बहुत देखने में अच्छे लग रहे हैं, लाजवाब लग रहे हैं। तो इस तरह से अपने घर में आप ही अपने घर में रेसिपी बनाएँ और खाएँ। फ्रेंड, अगर आप व्रत रखे हो तो ये वाली सब्ज़ी आप ज़रूर खा सकते हो। तो इसमें मैंने थोड़ी सी ताज़ी मिलाई डाले हैं। अगर आपको मिलाई पसंद ना हो तो ना डालें, लेकिन मिलाई ज़रूर डालें। इससे क्या होता है ना, सब्ज़ी और अच्छी बनती है और ज़्यादा खाने में टेस्टी लगती है मिलाई डालने से। तो इसमें हमने अब इसको अच्छे से हिला लेंगे। तो चलिए प्लेटिंग करके आपको दिखाते हैं। तो ये रही हमारी रेसिपी लाजवाब सब्ज़ी, जो बिना शुद्ध शाकाहारी और शुद्ध सब्ज़ी है। तो अगर आप व्रत रख रहे हो तो ये ज़रूर सब्ज़ी बना के खाएँ। तो फ्रेंड, चलिए हम नया नया वीडियो लेके आते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक से बाय और ठीक है। अगर आपको नई नई वीडियो देखना है तो प्लीज़ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक से बाय।